हेलो गाइस, मेरे पास है Moto G24 Power। इसका डिजाइन आप देख सकते हो कितना खूबसूरत है। इसके पीछे में है 50 मेगापिक्सल कैमरा, 6000 mAh बैटरी के साथ इनबॉक्स आता है, 33 वाट का एडेप्टर और ये फोन लेटेस्ट एंड्रॉइड 14 में रन हो रहा है, इसलिए तो इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स देखने को मिलता है। आज इस वीडियो में इसके सारे हिडन फीचर्स मैं आपको बताऊंगा। अगर आपने Moto G24 Power को खरीद लिया या खरीदना चाहते हो तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। इस वीडियो के बीच में मैं आपको एक बोनस टिप्स दूंगा। आप फोन को लॉक और अनलॉक करने के लिए पावर बटन को इस्तेमाल करते हो, लेकिन इस फोन को मैं स्मार्ट तरीके से यूज करता हूँ। जब मुझे लॉक करना होता है मैं डिस्प्ले के ऊपर डबल टैप कर देता हूँ। जब मुझे अनलॉक करना होता है मैं डिस्प्ले के ऊपर फिर से डबल टैप करता हूँ, यहाँ पर लाइट जो है वेक अप हो जाता है। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा put the display to sleep. तो इस ऑप्शन को आपको सबसे पहले ऑन कर लेना है और यहाँ पर जंप टू लॉक स्क्रीन दिखाई देगा, इस ऑप्शन को भी आपको ऑन कर लेना है। मेरा फोन लॉक है, मुझे तुरंत कैमरा को ओपन करना है तो यहाँ पर एक शॉर्टकट मिलता है दोस्तों। जब मैं पावर बटन में डबल प्रेस करता हूँ यहाँ पर कैमरा तुरंत ओपन हो जाता है। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए मुझे आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स एंड ऑप्शन की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा डबल प्रेस पावर बटन, यहाँ पर लॉन्च कैमरा है, इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। Moto G24 Power में एमोलेड डिस्प्ले तो नहीं है, लेकिन ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जैसा फीचर्स भी इसमें मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो लॉक स्क्रीन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जैसा शो हो रहा है। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके डिस्प्ले की तरफ आना है। थोड़ी सी स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर स्क्रीन सेवर दिखाई देगा, इस ऑप्शन को आप ऑन कर लीजिए और यहाँ पर क्लॉक का स्टाइल को आप चूज कर लीजिए। इसमें रैम प्लस का फीचर्स मिलता है, क्योंकि आप Moto G24 Power में रैम को वर्चुअल में बढ़ा सकते हो। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और स्क्रॉल करके आपको सिस्टम की तरफ आना है और यहाँ पर परफॉर्मेंस में क्लिक करना है। यहाँ पर रैम बूस्टर दिखाई देगा दोस्तों। मेरे पास eight G B one twenty eight G variant है, तो मैं चाहता हूँ तो यहाँ पर up to eight G B RAM को और ऐड कर सकता हूँ। मेरा टोटल सोलह जी बी रैम होगा। Moto G24 Power आता है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ, लेकिन ये डिफॉल्ट ऑन नहीं रहता है। ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके आपको डिस्प्ले की तरफ आना है और यहाँ पर है डिस्प्ले रिफ्रेश रेट और ये ऑटो पर सिलेक्ट रहता है। आप 90 हर्ट्ज में सिलेक्ट कर लीजिए। जब आप 90 हर्ट्ज में फोन को यूज करोगे स्मूथनेस दो गुना फील होता है। जब आप फोन को स्विच ऑफ करने के लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करते हो तो यहाँ पर गूगल असिस्टेंट ओपन होता है। तो पावर मेनू यहाँ पर नहीं आता है। पावर मेनू को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके आपको जेस्चर्स की तरफ आना है। यहाँ पर दिखाई देगा press and hold power button और यहाँ से डिजिटल असिस्टेंट से आप पावर मेनू को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जब आप फोन को स्विच ऑफ करने के लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करोगे, यहाँ पर पावर मेनू खुलकर आएगा और यहाँ से आप फोन को इजीली स्विच ऑफ कर सकते हो। इस Moto G24 Power में साइड बार का फीचर्स मिलता है दोस्तों। आप जो जो एप्लीकेशन को ज्यादा यूज करते हो शॉर्टकट के लिए आप यहाँ पर इंसर्ट करके रख सकते हो, आप यहाँ से इजीली ओपन कर सकते हो। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा साइड बार, तो इस ऑप्शन को आप ऑन कर लीजिए। इस फोन में तुरंत कैमरा को ओपन करने के लिए एक शॉर्टकट मिलता है। मैं फोन को ऐसे फ्लिप करता हूँ तो कैमरा तुरंत ओपन हो जाता है और यहाँ से मैं फोटो क्लिक कर सकता हूँ और वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकता हूँ। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके आपको जेस्चर्स की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा क्विक कैप्चर, इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। अब बहुत देर से वीडियो देख रहे हो, आपको एक बोनस टिप्स तो मिलना चाहिए। आप देख सकते हो सेल्फी कैमरा के आसपास में एक रिंग लाइट दिखाई दे रहा है। ये लाइट हर टाइम ऑन रहता है। मैं कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ लाइट ऑफ नहीं होता है। तो इस लाइट को आप आपके फोन में ऑन कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, मेरा डिस्क्रिप्शन को आप चेक करिए, एक एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मिलेगा जिसका नाम है रिंग रिंग एप्लीकेशन। बहुत ही छोटी एमबी का एप्लीकेशन है, सिंगल क्लिक में डाउनलोड हो जाता है। तो इसको जल्दी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। इसका जो सारा हिडन सेटिंग्स है मैं आपको आसान में समझाता हूँ। जब आप पहली बार इस ऐप को ओपन करोगे, इसका होम स्क्रीन सेटिंग्स कुछ ऐसे दिखाई देता है। तो यहाँ पर एक बटन है, इसको आपको ऑन कर लेना है। सबसे पहले तो एक सर्किल आ जाएगा राइट साइड में। इस सर्किल को इस कंट्रोलर के जरिए दोस्तों सेल्फी कैमरे के आसपास में लेकर आना होगा। ये अगर अच्छी तरीके से फिट नहीं होता है तो इसको आप बड़ा छोटा कर सकते हो यहाँ से। यहाँ पर आप मेरा सारा सेटिंग्स देख सकते हो। तो इसको आप अच्छी तरीके से सेल्फी कैमरे के आसपास में फिट कर लेना। इसके बाद जो आपको करना है, यहाँ पर कलर के ऑप्शन में टैप करिए, यहाँ पर सिंगल कलर को आप सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से दोस्तों आपका फेवरेट कलर को आप चूज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर कुछ प्रीसेट कलर रहता है, तो यहाँ से मैं येलो कलर को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ। आउटर रिंग कलर में भी मुझे सेम कलर रखना है, तो यहाँ पर सेम कलर का सर्कल हो जाएगा। इसके लिए यहाँ पर मैं क्लिक करके प्रीसेट में येलो कलर को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ। तो आपकी मर्जी से आप यहाँ पर कलर को चूज कर सकते हो। चूज करने के बाद आपका काम यहाँ पर खत्म हो जाता है। ये लाइट हर टाइम ऑन रहेगा, जितना मर्जी आप एप्लीकेशन को ओपन करो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता है। तो इस लाइट को आपके फोन में ऑन करने के लिए मेरे डिस्क्रिप्शन से रिंग रिंग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। इस Moto G24 Power में स्क्रीनशॉट लेने के लिए तीन शॉर्टकट मिलता है। पहला जो शॉर्टकट है, आप कोई भी एक ऐप को ओपन कर लीजिए, इस पेज का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आपको रिसेंट बटन पर टैप करना है और यहाँ पर आप सिंगल क्लिक में स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और दूसरा और इससे जो आसान जो तरीका है, आप वॉल्यूम का डाउन बटन और पावर बटन को सेम टाइम में प्रेस करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और लास्ट और सबसे आसान जो तरीका रहता है, आप थ्री फिंगर को ऐसे टैप एंड होल्ड करके रखिए, बस स्क्रीनशॉट हो जाता है। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर जेस्चर्स में आना है और यहाँ पर देखा देगा थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, तो इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। इस Moto G24 Power को आप इजीली म्यूट कर सकते हो, इसका एक शॉर्टकट मिलता है। वॉल्यूम का अप बटन और पावर बटन को आपको सेम टाइम में प्रेस करना है और यहाँ पर इजीली जो म्यूट हो जाता है।
तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स की तरफ आना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा दोस्तों प्रिवेंट रिंग, तो इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। अगर आप तुरंत फ्लैश लाइट को ओपन करना चाहते हो तो आपको सिर्फ फोन को सेक करना है, यहाँ पर फ्लैश लाइट जो है तुरंत ओपन हो जाता है। इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा फर्स्ट टॉर्च, तो इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। मैं इस फोन को नेविगेशन बटन पर यूज कर रहा हूँ। बहुत सारे दोस्त फोन को जेस्चर्स में यूज करना पसंद करता है, तो फोन को जेस्चर्स में यूज करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स की तरफ आना है। नेविगेशन मोड दिखाई देगा दोस्तों, यहाँ से आप जेस्चर्स नेविगेशन को आप सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आप फोन को इजीली जेस्चर्स पर यूज कर सकते हो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता है। इसमें कलर पैलेट का फीचर्स मिलता है, आपका फेवरेट कलर को आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर डिस्प्ले की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा कलर पैलेट, तो यहाँ से आप कोई भी कलर को चूज कर सकते हो। इसमें लेफ्ट विक का फीचर्स मिलता है, आपका फोन लॉक होकर ऐसे टेबल में पड़ा है, उठाने के बाद दोस्तों यहाँ पर तुरंत यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्प्ले का लाइट जो है वेकअप हो चुका है और आप फोन को अनलॉक करके इजीली यूज कर सकते हो। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके डिस्प्ले की तरफ आना है और यहाँ पर लेफ्ट टू एक दिखाई देगा, इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। Moto G24 Power का डिस्प्ले का साइज बड़ा है, इसलिए तो इसमें वन हैंड मोड का फीचर्स डाल दिया है। आप फोन को इजीली वन हैंड में यूज कर सकते हो दोस्तों, जब मर्जी होगा फुल स्क्रीन में यूज कर सकते हो। तो इस फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके जेस्चर्स में आना है और यहाँ पर वन हैंड मोड दिखाई देगा, इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। वन हैंड मोड में फोन को यूज करने के लिए आपको सिर्फ ऐसे स्वाइप डाउन करना है, फोन वन हैंड मोड में ओपन हो जाता है। जब आप नया फोन लेते हो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज शो नहीं होता है। बैटरी परसेंटेज को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके बैटरी की तरफ आना है और यहाँ पर बैटरी परसेंटेज है, इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हो बैटरी परसेंटेज शो हो रहा है। नोटिफिकेशन हिस्ट्री का फीचर्स भी इसमें मिल जाता है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके नोटिफिकेशन में आना है, नोटिफिकेशन हिस्ट्री दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। 24 आवर्स में आपके डिवाइस में जितना सारा नोटिफिकेशन आएगा बस सेव होकर रहेगा, बाद में आकर चेक कर सकते हो। ये फोन डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट के साथ आता है, तो डॉल्बी एटमॉस को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन की तरफ आना है और यहाँ पर दिखाई देगा डॉल्बी एटमॉस, तो इसको आप ऑन कर सकते हो। जब आप हेडफोन को ऑन करोगे यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है, तो यहाँ से आप सेटिंग्स को थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे मोड आता है जैसे कि smart audio, music, film, game, product और कस्टम पर भी आप यहाँ पर सारे सेटिंग्स को चेंज कर सकते हो आपके हिसाब से। इसमें डार्क थीम का फीचर्स मिलता है, आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर डिस्प्ले में आना है दोस्तों और यहाँ पर डार्क थीम दिखाई देगा। इसको ऑन करने के बाद दोस्तों आपका जो बैटरी है वो बहुत ही कम ड्रेन होगा और डार्क थीम में अगर आप फोन को यूज करते हो तो आपकी आंखों में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोस्त ये तो था कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स जो Moto G24 Power में देखने को मिलता है।
मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके रिश्तेदार और दोस्त के साथ भी शेयर कर देना, उसका और मेरा दोनों का मदद होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।